Welcome back to your channel my dear student. देखिए आज के पूरे शिफ्ट का क्वेश्चन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा और साथ ही साथ हम कट ऑफ को लेके कुछ चर्चा करेंगे, ठीक है। देखिए पहली चीज़ तो हम पोल में यानी कि कम्युनिटी टैब में आपको पोल दे दिए हैं, आप जाके वहां पे वोट करिए कि आपका लगभग एक्सपेक्टेड स्कोर कितना है और सही सही करिएगा नेगेटिव मार्किंग को देखते हुए। एक्स ग्रुप का मैंने अलग दिया है और वाई ग्रुप का अलग दिया है, तो आप अपने अनुसार वहाँ पे जाके कमेंट करिएगा, ठीक है, और उसको वोट करिएगा। पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि आज की शिफ्ट का सारा क्वेश्चन देखते हैं और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि ओवरऑल ये एग्जामिनेशन कैसा रहा और आगे क्या स्ट्रेटेजी होगी, ठीक है। तो लास्ट तक बने रहिए बिल्कुल कूल होके और आराम से। यदि ये वीडियो समझ में आए तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। वीडियो शुरू करें इससे पहले आइए आपके भाइयों का कुछ कमेंट देखते हैं जिन्होंने आपका हेल्प किया और बताया कि सर ये क्वेश्चन आया था। आ, संकल्प कुमार, इन्होंने कहा कि सर आपने जो पर है वो क्वेश्चन आया था, इन्होंने इनके कहने का मतलब कि आपने जो पढ़ाया था वो क्वेश्चन आया था और इन्होंने 49 कंप्लीट किया, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा मार्क है यदि ये गलत नहीं किए होंगे तो, ठीक है। और ये नेक्स्ट है चंदन का, ये कह रहे हैं कि सर अरुणाचल प्रदेश के सीएम यानी 24 सितंबर सेकेंड शिफ्ट में आया हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट कुछ कमेंट देख लेते हैं कि क्या, क्या कमेंट आया था। नेक्स्ट कमेंट है यहाँ पे आ, शरद वीर का, ये कह रहे हैं कि सर आप में से बहुत आया, thank you sir, cut off कितना रहेगा? तो कट ऑफ के लिए मैं आपको दे दिया हूँ, आप जाके वहाँ पे आ, वोट कर सकते हैं। वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के बारे में दिया गया था। My friends जब मैं पढ़ा रहा था आपको ना, तो ये सारी चीज़ें आपको ये बच्चे हुए जो है कि जुड़े हुए थे। प्लीज़ बताएं सर Airforce का एज लिमिट क्या होगा? तो देखिए इसके ऊपर मैं वीडियो लाऊंगा और मैं वो जो वीडियो होगा एज लिमिट के, यानी कि नेक्स्ट में एज लिमिट क्या होगा जो वैकेंसी आएगी, तो वो जो मेरा वीडियो होगा वो पिछले दो तीन चार पाँच बार का जो एज लिमिट रहा है उसका पूरा एक ब्यौरा के साथ होगा, न कि कोई हवा में बात होगी, ठीक है। पूरा आपके सामने मैं डिटेल रखूंगा, उसके बाद आप खुद संतुष्ट हो जाएंगे कि नहीं मेरा नेक्स्ट वैकेंसी में एज होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो वो वीडियो जरूर देखिएगा, उसके ऊपर मैं आपको वीडियो दूंगा। और सर मेरा इंग्लिश अच्छा रहा सर आपकी वजह से, thank you so much. Second shift sir मेरा इंग्लिश अच्छा रहा आपकी वजह से, सो बहुत बढ़िया, आपने मेहनत किया और आपको ये रिजल्ट मिला। सर आपका पढ़ाया हुआ ही आया था, सटिक का एंटो और स्टैटिक का एंटो, ऑथर का अब्स्ट्रैक्शन नाउन, नो सूनर के बाद क्या आएगा, then आता है। एंड जीएस में एससीओ कहाँ हुआ था, ठीक है। तो कुल मिला के इन लोग का पेपर अच्छा गया, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं कि क्या क्या क्वेश्चन आपके एग्जाम में। तो ये आया था आज मिस लेनियस के बारे में यहाँ पे पूछा गया था। देखिए मैं जब इसको करा रहा था ना स्पेलिंग टेस्ट में, तो एक बच्चा कमेंट किया था कि सर आप क्या पढ़ा रहे हैं फालतू का, इतना आसान नहीं पूछता है। तो उस टाइम उनको फालतू लग रहा था, तो हो सकता है कि वो आगे कंटिन्यू रहे हों या छोड़ के चले गए हों, that's doesn't matter.
बट जब लगता है ना कि आपको फालतू है और ये इजी है, तो ये देख लीजिए आप मिसलेनियस का क्वेश्चन पूछा गया था, मैंने इसको याद करने का ट्रिक भी बताया था। आप इसको तीन स्टेप में याद करेंगे तो याद हो जाएगा। हमेशा पूछा जाता है M I S miss C E double L cell A N E O U S, यानी चार स्टेप में आप इसको याद करेंगे तो सिंपली याद हो जाएगा। मिससेलनियस, इसका मतलब होता है विविध या कि फिर फुटकर, मिसलेनियस, ठीक है। ये कई बार पूछा गया है। तो मैं जब भी पढ़ा रहा था ना तो वो लोग बोल रहे थे कि सर आप मतलब बहुत ईजी पढ़ाते हैं। नो सूनर के बाद then, बताइए इससे ईजी क्या हो सकता है। पंचायती राज व्यवस्था, ठीक है, पंचायती राज व्यवस्था और कानून यानी कांग्रेस की स्थापना, सॉरी कांग्रेस की स्थापना और पंचायती राज व्यवस्था, ये दो क्वेश्चन मैं एयरफोर्स वाई ग्रुप के प्रैक्टिस में कराया था, यानी कि जीके का प्रैक्टिस चल रहा था तो उसमें इन सब क्वेश्चन को मैं करा रहा था, ठीक है। तो वहां पे भी बहुत सारे बच्चे कमेंट किए कि सर इतनी आसान नहीं पूछता है, आप देख सकते हैं कि कितना ईजी पूछा हुआ है। तो इसकी शुरुआत के बारे में शायद पूछा गया था, तो राजस्थान के नागौर जिले से है। आपको यदि विश्वास नहीं तो आप अभी वीडियो जाके देख सकते हैं, सब पड़ा हुआ है, ठीक है। और कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 को की गई थी। एक क्वेश्चन आया था, प्रेम सिंह कहाँ के मुख्यमंत्री हैं। देखिए मुख्यमंत्री में ये क्वेश्चन थोड़ा घुमा के पूछ दिया, ऐसे पूछता था कि डायरेक्ट, अम, सिक्किम के मुख्यमंत्री कौन है, तो इस बार प्रेम सिंह कहाँ के मुख्यमंत्री हैं, तो वो सिक्किम के हैं, ठीक है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन था। विश्व जनसंख्या दिवस मैंने बोला था कि ये पूछा गया और मैं इसको कराया भी था, ठीक है। तो विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है। और ये देखिए काफ़ी ईजी क्वेश्चन यहाँ पे मैंने इसको कराया था कि इंडिफरेंस का एंड साइनोनिम क्या होगा, तो इसका मतलब होता है उदासीनता, और इसका हो जाएगा अपैथी या कि फिर डम्स या अनकॉन्सर्न। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, मतलब ये तीनों होंगे, ऑप्शन वो नहीं सेंड किए हुए थे, तो इसका साइनोनिम यहाँ पे, ठीक है। कन्फाइन, कन्फाइन का मतलब होता है कैद करना, यहाँ पे इसका एंटोनिम बताना था, तो इसका मतलब होता है रिलीज करना यानी कि रिहा करना। ये सारी चीजें पढ़ाई हुई हैं। जो बच्चे तीन चार महीने पहले से जुड़े हुए थे उनको लगा कि यार पेपर बहुत अच्छा है, उन्होंने, आप देख सकते हैं कमेंट की, उन्होंने कमेंट किया कि सर ओवरऑल पेपर बहुत ही आसान था, ठीक है। तो जो बच्चे रिसेंटली जुड़े हैं उनके लिए सॉरी, क्योंकि उनको सारा चीज़ नहीं मिल पाया, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश की राजधानी यानी कि शिमला, बताइए इससे आसान कोई क्वेश्चन हो सकता है। तो कुल मिला जुला के क्वेश्चन बहुत आसान हुए थे और इस बार के जो पेपर हुए वो एक दो शिफ्ट को छोड़ दिया जाए ना तो, अ, जनरली पेपर ओवरऑल मिला के, अ, कह सकते हैं कि ठीक ठाक था, ज़्यादा टफ नहीं कहेंगे और ज़्यादा इजी भी नहीं कहेंगे, ठीक है। कुल मिला के ये मीडियम में था। और मैं बात करूंगा ओवरऑल कट ऑफ के बारे में, तो कट ऑफ के लिए आप जिस प्रकार से, अ, पोल करेंगे यानी कि वोट करेंगे उसके हिसाब से पूरा एनालाइज करते हुए मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा कि नहीं क्या कट ऑफ जाने वाली है और पिछले साल क्या कट ऑफ थी उसी के इर्द गिर्द इस बार भी कट ऑफ जाएगी। तो हर बार my dear student जो एग्जाम होता है आपके एयरफोर्स का वो लगभग सेम रहता है यार। मूल बात यह है कि जो बच्चे शुरू से तैयारी करते रहते हैं ना तो वो उनको थोड़ा सा आसान लगता है, आसान लगता है, लेकिन जैसे कि एडमिट कार्ड आ गया तो उनको तैयारी करने के लिए बहुत सारे बच्चे चलते हैं कि यार अब एडमिट कार्ड आ गया, कम से कम हफ्ता दस दिन बचा है तो आप मतलब सर अब पढ़ाइए, अब हम मतलब पढ़ेंगे सीरियस होके।
तो उन लोग बच्चों के लिए जो होता है कि ये कठिन लगता है, लेकिन जो भी बच्चे दो तीन महीने पहले से जुड़े हुए हैं उनके लिए ये काफ़ी ईजी था। तो Airforce एक ऐसा कह सकते हैं कि कंपटीशन का एक ऐसा एग्जाम है लेता है कि जो कि ऐसा कभी नहीं क्वेश्चन इन्होंने पूछा कि आपको मतलब पता नहीं चले कि कहाँ से क्वेश्चन आ गए, ठीक है। जो भी क्वेश्चन ये पूछते हैं मोस्टली रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं, मैं इस चीज़ को बार बार कहता हूँ। तो आप जिन कैंडिडेट्स का इस बार लगा कि नहीं पेपर मेरा अच्छा नहीं हुआ, वो बिल्कुल टेंशन मत लें, मैं एज लिमिट बता दूंगा। तो आप यदि नेक्स्ट एज में होंगे तो सिंपली तैयारी पूरे जोर शोर से कराई जाएगी और फिर से जीरो से तैयारी कराई जाएगी। बिल्कुल आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, जीरो से आपको हंड्रेड परसेंट पूरी तैयारी करी जाएगी और आप पूरा रिव्यू चेक कर सकते हैं कि क्या रिस्पॉन्स रहा, ठीक है। मैं एक चीज़ और बार बार बोलता था, ये वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है लेकिन समझिएगा, मैं बार बार बोल रहा था कि आप कोई बच्चे नहीं हैं, आप यहाँ पे आए हुए हैं तो कम से कम आप टेन प्लस टू यानी कि बारहवीं पास करके यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म पे आए हुए हैं, ठीक ना। तो आप अभी बच्चे नहीं हैं, आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि कहाँ पे सही चीज़ पढ़ाई जा रही है और कहाँ पे लोग गलत चीज़ पढ़ा रहे हैं, कहाँ पे लोग बहकाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो आप जान सकते हैं, जैसे आप रिव्यू देख सकते हैं या कि फिर आपने एग्जाम दिया तो आप एनालाइज करिए, और यदि आपको नेक्स्ट बार एग्जाम देना है तो आप खुद डिसाइड करिए कि मुझे कहाँ से पढ़ना है, कौन सा रिसोर्सेज, कौन से व्यक्ति, कौन सा आ, मैं, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूँगा, मतलब ओवरऑल आप बच्चे नहीं हो, आप खुद डिसाइड करो कि नहीं मुझसे आ, ये सब्जेक्ट इस सर से पढ़ना है और मुझे यहाँ यहाँ से इस प्रकार से नोट बनाना है। आज ही अपना एक स्ट्रेटेजी लिखिए, मुझे क्या करना है, कैसे करना है, उस नियम पे आप आगे चल पाएंगे, ठीक है। आज का ये जो दिन है, आपका ओवरऑल एग्जाम खत्म हो गया, तो ये दिन आपको भुलाने के लिए नहीं है। आप, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि एक पेन लीजिए और एक डायरी या कि फिर ऐसी कोई चीज़ जो कि आप फेंके ना, कोई ऐसा आपका नोट्स हो, उसके पीछे आप ज़रूर लिखिए कि आपको आगे मतलब किस प्रकार तैयारी करना है। यार कोई और कैसे आपको बताएगा कि आपको क्या करना है। आप अभी बच्चे नहीं हो, आपने तैयारी करी अच्छी या बुरी, आपने एग्जाम दिया अच्छा या बुरा, आपको पूरा अनुभव हुआ ना। अब उस अनुभव को आपको एक पेज पे उतारना है और समझना है कि मतलब प्रॉब्लम कहाँ पे है, कैसे है और किसने मुझे पढ़ाया तो नहीं फंसा और किसने पढ़ाया तो फंसा। ये चीज़ आप खुद एनालाइज करिए और डिसाइड करिए, ठीक है। तो ये आपका प्लान आपको आगे सक्सेस बनाएगा, ठीक है। यदि ये चीज़ समझ में आए तो इसको लाइक करिए और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखिए, आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है, कौन सी प्रॉब्लम है, सारी चीज़ें आप कमेंट बॉक्स में कम कर सकते हैं। और यदि ये चीज़ समझ में आई तो इसको लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।